Hi friends, मैं parvinderkhari। फ्रेंड्स, आज की हमारी गेम जिनकी वीडियो रिकमेंडेशन है उनकी आईडी है एम हाइफन ई आर, यानी कि एमर हम कह सकते हैं। उन्होंने रमेश बाबू Praggnanandhaa वर्सेस Hikaru Nakamura, इन दोनों खिलाड़ियों के बीच में हुई किसी एक गेम के ऊपर वीडियो बनाने के लिए कहा है। फ्रेंड्स, वैसे तो इन दोनों खिलाड़ियों के बीच में जो ऑन रिकॉर्डेड है सत्रह गेम्स खेली गई हैं। क्लासिकल सेक्शन में अगर हम बात करें तो चार सॉरी छः गेम रही खेली गई हैं। Hikaru Nakamura ने दो जीती हैं, Praggnanandhaa चार गेम ड्रॉ करा पाई है, सिर्फ जीती नहीं है। लेकिन रैपिड और एग्जीबिशन मैचेस वगैरह वगैरह उसमें प्रदर्शन रमेश बाबू Praggnanandhaa का भी अच्छा रहा है और दोनों खिलाड़ियों के बीच में क्लोज फाइट होती है, ऐसा नहीं है कि वो किसी एक के खिलाड़ी के फेवर में चली जाती है। तो चलिए शुरू करता हूँ। यहाँ सी फोर के साथ Hikaru Nakamura यानी english opening से शुरू किया। Praggnanandhaa ने यहाँ नाइट एफ सिक्स खेला, knight c three, e five, knight f three, knight c six, four knight variation for English opening. Then हुआ जी थ्री, बिशप आया g four square, b four square पर, नाइट डी फाइव, वापस बिशप को टारगेट लगाने की तैयारी, ई फोर, नाइट बचाओ पहले अपना, बाकी करेंगे बात बाद में। फ्रेंड्स, इस गेम में प्रॉब्लम ही ये नाइट रहा। मेरे ख्याल से बिशप लेना या नाइट लेना नहीं, बहुत दिक्कत होती है यहाँ से। खैर, नाइट ये गया एच फोर स्क्वायर पर। फ्रेंड्स, यहाँ से इस नाइट के जाने के लिए सिर्फ और सिर्फ अभी फिलहाल ये जी टू स्क्वायर अवेलेबल है जो कि ऑक्यूपाई होने वाला है। ब्लैक ने कैसल किया, वाइट के एम बिशप को जी टू स्क्वायर पर लेकर आने का है। लेकिन आप यहाँ कहेंगे कि यार ये नाइट तो कहीं ना कहीं फंस जाता है। हाँ, कुछ हद तक आप सही भी है, लेकिन प्रॉब्लम्स रहती हैं इस तरह की गेम्स में। फिलहाल देखिए एक स्क्वायर तो ये अवेलेबल है, तो इसे कवर करने के लिए Praggnanandhaa को डी पॉन ही आगे पुश करना होगा। और अब देख सकते हैं नाइट ज़रूर फंस चुका है, लेकिन नाकामुरा ने कहा कि इतना आसान नहीं है, कैसल करो पहले। जी फाइव फाइनली किया गया, नाइट तो गया फंस यहाँ से। किस तरह से गेम को निकाले, यहाँ पहले खेला गया ए थ्री, नाइट तो बचता नहीं है, बिशप गया ए फाइव स्क्वायर पर, देन खेला गया डी थ्री। डी थ्री का मतलब आप पॉन एक्सचेंज की बात कर रहे हैं फिलहाल। Knight takes d five, c takes d five, knight पर अटैक, नाइट गया बी एट स्क्वायर पर, पैसिव गेम, मतलब पैसिव तो कह ही सकते हैं इसे। और इसके बाद हुआ डी टेक्स ई फोर, और यहाँ अब ये नाइट गया g takes h four, then bishop आया एच सिक्स स्क्वायर पर, रुख पर अटैक बना। फ्रेंड्स, अगर मैं ब्लैक के पॉन्स की बात करूँ तो एक और एक ही पॉन गया बस, रुख हटा ई एट स्क्वायर पर, देन हुआ जी टेक्स एच फोर। फ्रेंड्स, जरा एक मूव पहले की मैं बात करता हूँ, I must must say queen d four एक अच्छी ऑप्शन थी, यहाँ चेकमेटिंग थ्रेट जैसा कुछ बन सकता था।
उसके बाद अगर यहाँ से ही गेम आगे बढ़ती है तो एफ वन आगे ही पुश हो सकता, दूसरा तो मुझे ख्याल से कोई इलाज है नहीं। लेकिन नाकामुरा ने कहा कि जी टेक्स एच फोर चलते हैं और क्वीन को इन्वाइट करते हैं, क्वीन टेक्स एच फोर। बिशप पर अटैक है, Praggnanandhaa बिल्कुल एक्टिव पोजीशन में आ चुके हैं। क्वीन का डिफेंस हुआ सी वन स्क्वायर पर जाकर, देन हुआ एफ सिक्स, और एफ सिक्स बिल्कुल ठीक भी है देखा जाए तो, क्योंकि अगले मूव में मुझे कहीं ना कहीं इस मूव का ज़रूर डाउट था जो कि प्रॉब्लम्स क्रिएट करता। खैर किंग गया एच वन स्क्वायर पर, कभी भी बिशप आए सामने नहीं रखना चाहिए। वाइट ज़रूर अपने रुक को कहाँ लाने वाला है ये काफ़ी हद तक क्लियर है। नाइट आया डी सेवन स्क्वायर पर, मैं तो रुक जी वन एक्सपेक्ट कर रहा हूँ नाकामुरा से, लेकिन मेरे एक्सपेक्टेशन से क्या है, प्लानिंग तो यहाँ नाकामुरा की है। उन्होंने अपने बिशप को वापस लिया एफ फोर स्क्वायर पर पहले। क्या ये नाइट उन्हें यहाँ नहीं चाहिए ई फाइव स्क्वायर पर? शायद नाइट ई फाइव आया भी, बिशप आया जी थ्री स्क्वायर पर, क्वीन पर अटैक बना, क्वीन हटी एच फाइव स्क्वायर पर, पॉन पर कौन से पर अटैक है ये दिख ही रहा है। रुक आया जी वन स्क्वायर पर। फ्रेंड्स रुक की पोजीशन तो हो चुकी है अब टाइट, क्या करें? किंग एच एट छोटा मोटा सोल्यूशन था किंग एच एट स्क्वायर पर जाने से, लेकिन यहाँ खेला गया नाइट जी सिक्स। चलिए रुक के आने से रुक ठीक है, नाइट ही सामने आ गया, बात ही खत्म हो गई। एफ फोर खेला गया और यहाँ इसी नाइट को भगाने की तैयारी तो कम से कम नजर आ रही है। वेल, बिशप आया बी सिक्स स्क्वायर पर, कहूँ कि रुक पर अटैक है तो भी गलत नहीं है बात। दूसरा कि वाइट अपने बिशप को आराम से हटा नहीं पाएगा, दोनों ही बातें हैं। लेकिन ई थ्री, चलिए बिशप की फायरिंग लाइन तो बंद हुई, अगले मूव में आप बिशप हटा लेना, कोई इशू नहीं है। किंग आया एफ सेवन स्क्वायर पर, डिस्कवर्ड चेक वाली तो कंडीशन हो चुकी है खत्म। ई फाइव फ्रेंड्स, ई फाइव खेला तो गया, देखिए पॉन का लॉस है मेरी नज़र में, और देखते हैं ना तो यहाँ सी सेवन पॉन पर कुछ होने वाला है, correct. D takes C five, F takes C five, knight takes C five हुआ वही। और अब यहाँ क्या करें, रुक को बचाया जाए एफ वन स्क्वायर पर, और ऐसा करने के बाद प्रेशर तो खैर नहीं बनेगा क्योंकि ब्लैक का डिफेंस भी ठीक ठाक है। एफ वन पिन जरूर रहेगा, खैर ना ये खेला गया था और ना इसका डिस्कस करते हैं। यहाँ खेला गया क्वीन सी थ्री, क्वीन के सी थ्री स्क्वायर, अच्छा अच्छा प्रेशर तो बनाने की कोशिश है, ऐसा नहीं है मैं पूरी तरह गलत हूँ, ठीक है। रुक आ सकता है, कोई भी रुक आ सकता है एफ वन स्क्वायर पर अटैक बनाने के लिए। खैर यहाँ खेला गया bishop H three, asking for bishop exchange. Friends मैं जरा जस्ट एक मूव पहले जाना चाहूंगा फ्रॉम here. यहाँ नाइट जी फोर भी एक अच्छी ऑप्शन है, uh, खेला भी कुछ इसी तरह से गया था, लेकिन कई बार क्या होता है पीस की टाइमिंग पहले कौन सा चला बाद में कौन सा चला, ज़्यादा फायदा कौन सा देने वाला। मुझे डायरेक्टली आप यहाँ पॉन पर प्रेशर बनाओ ना, ज़्यादा बेटर मूव लग रहा है। यहाँ से अगर ये गेम आगे बढ़ेगी तो रुक पर रुक का डिफेंस करना, लेकिन तीन अटैक हैं यहाँ पर, क्या होगा? बिशप आप हटा नहीं सकते, चेकमेटिंग थ्रेट वैसे नजर आ रही है बिल्कुल। रुक टेक सी थ्री, बिल्कुल खेला, rook takes C three, bishop bishop सब कर लो यहाँ पर, कोई दिक्कत नहीं है। खैर चलते हैं गेम पर। यहाँ खेला गया बिशप एस थ्री, पहले बिशप को लगाया गया, करा ठीक है बाद में देखेंगे, बिशप एक्सचेंज भी नहीं करनी मुझे, जब नाइट आएगा जब देखा जाएगा बेटर। खैर नहीं, ये भी ठीक नहीं है। Rook at A goes to F one खेला तो गया, लेकिन bishop takes G two check के साथ हुआ rook takes G two. Rook takes G two के बाद नाइट आया जी फोर स्क्वायर पर, जैसे मैंने कहा कि वही गेम प्लान, दोनों रुक्स को लपेटने की तैयारियां हैं। खैर और अब वाइट कैसे ब्रीदर ले, देखिए आप एच टू पॉन पर कोई रिस्क नहीं ले सकते, नहीं अब तो ले सकते हैं, रुक आ गया सेकंड फाइल में, तो क्या सी सेवन पॉन को लिया जा सकता था, लेकिन फर्क क्या पड़ता, मैं तो सीधा सीधा रुक ही आगे लगा दूंगा तो फंस जाती है गेम यहाँ पर। अच्छा उसके बाद आप नाइट के साथ भी गेम खेल सकते हैं, एलिमिनेट कर दो इसको, नहीं अरे हाँ एलिमिनेट करके और फिर यहाँ कुछ प्रेशर बनाने की कोशिश की जा सकती है। खैर क्वीन टेक्स डी फाइव, रुक रुक पिन हो सकता है, बहुत कुछ है इस गेम में। खैर चलते हैं गेम पर ज़रा। यहाँ खेला गया डी सिक्स का मूव। फ्रेंड्स डी सिक्स मुझे समझ में नहीं आया, क्या फ्रूटफुलनेस के मतलब क्या नज़र आ रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा मुझे यहाँ एक चेक नज़र आ रही है, इसके अलावा वो कुछ नहीं है। सी टेक्स डी सिक्स हुआ, क्वीन बी थ्री चेक, अच्छा चेक भी फिर दूसरी तरफ से आ गई। आ, मुझे तो ये ठीक लग रहा था वैसे। डी फाइव पॉन ही आगे पुश हो गया, क्वीन गई ए फोर स्क्वायर पर। यहाँ आप जस्ट इस मूव को देख सकते हैं और कोई मूव मुझे नज़र नहीं आ रहा है। नाइट टेक्स सी थ्री में बुराई तो मुझे कोई लग नहीं रही है, फॉक लग रही है, लेकिन Praggnanandhaa ने कहा कि नहीं, नाइट टेक्स सी थ्री तो मेरे घर का मूव है, जब चाहूँगा जब चल लूँगा। उन्होंने यहाँ रुक को ई फोर स्क्वायर पर प्लेस करके वापस क्वीन पर अटैक बनाया। क्वीन गई डी वन स्क्वायर पर और अनडिफेंडेड है क्वीन, इस बात का ध्यान रखना, आप कम से कम ये मूव नहीं चल पाएंगे फिलहाल। बिशप टेक्स सी थ्री चल सकते हैं, वही चला गया। देन हुआ ए फोर, रुक आया ई एट स्क्वायर पर। फ्रेंड्स अब अगर मैं कहूं कि इस गेम में कौन फायदेमंद है, कौन ज़्यादा पोजिशन, अच्छे पोजीशन प्ले के साथ खेल रहा है, तो no doubt about it black favourable है, फेवरेट है बल्कि। दो रुक्स, पहले पीस काउंट कर लेते हैं, दो रुक, ठीक है। बिशप के सामने बिशप, क्वीन के सामने queen, knight extra complete black के पास है, पहली बात तो ये। और जो पीसेज हैं वो सारे अटैक में आ चुके हैं, हटा नहीं सकते उनको आप। क्वीन गई यहाँ से बी थ्री स्क्वायर पर। अब क्वीन का बी थ्री स्क्वायर पर जाने से क्या होना है, क्योंकि आप पॉन को ले, अच्छा हाँ नहीं नहीं नहीं, इस पॉन को ले सकते हैं ना, बी सेवन पॉन को, तो क्या करें, बिशप बी सिक्स एक सॉल्यूशन था। अच्छा उसके बाद क्या ये पॉन आगे पुश हो सकता है ना, या फिर अच्छा क्वीन को एफ थ्री स्क्वायर पर ला सकते हैं, ये भी हो सकता है, पर उसके बाद फिर नहीं, अपनी अपनी दिक्कतें ही दिक्कतें हैं उसमें तो। खैर यहाँ खेला गया बी सिक्स, क्वीन को आने ही नहीं देना किसी भी तरह की एंट्री के साथ। क्वीन आई बी फाइव स्क्वायर पर, चलिए क्वीन को बी फाइव स्क्वायर पर आप लेकर चले जाओ, चेक, नाइट पर बिशप हटाना पड़ेगा उसके लिए, वो भी एक इशू रहने वाला है। खैर, यहाँ फाइनल मूव था रमेश बाबू Praggnanandhaa का बिशप का डी फोर स्क्वायर पर जाना, जिस मूव के चलने के बाद फाइनली रिजाइन करना पड़ गया यहाँ Hikaru Nakamura को। देखिए नाइट का एडवांटेज, पॉन्स देखिए तीन पॉन्स हैं और यहाँ दो पॉन एफ सी एक्स्ट्रा है। पोजीशन में ब्लैक बहुत ज़्यादा आगे जा चुका है, मटेरियल वाइज तो है ही बिल्कुल आगे। बहुत अच्छी गेम थी, उम्मीद है आप सभी लोगों को भी जरूर पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक, शेयर, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर करें। कमेंट सजेशंस का मुझे बेहद इंतजार रहेगा। Thank you for watching, bye for now.